नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 21 अगस्त 2023 की हिमाचल प्रदेश की शाम 5 बजे की टॉप 10 ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम 5 बजे की टॉप 10 ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है मंडी से। कोलबांध जलाशय में फंसे सभी 10 लोगों को सुरक्षित निकाला, 9 घंटे चला बचाव अभियान। तस्वीरें आप देख सकते हैं। मंडी के उपायुक्त अरिंदम चौधरी ने कहा, कोलबांध जल विद्युत परियोजना में वन विभाग के 5 कर्मचारियों सहित 10 लोग फंस गए थे, सभी को सुरक्षित निकाल लिया गया है। चंबा न्यूज़, चंबा में ट्रैक्टर दुर्घटनाग्रस्त, चालक की मौत, एक अन्य घायल। हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले के सलूणी के थाडल बरोटी में ट्रैक्टर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। हादसे में चालक की मौत हो गई जबकि एक घायल है। मृतक की पहचान विशाल कुमार निवासी फगड़ोटू के तौर पर हुई है। डीएसपी रमाकांत ने बताया कि हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस टीम मौके पर रवाना हुई। शव का शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम करवाया जा रहा है। हिमाचल टूरिज्म, सैलानी नहीं कर रहे हिमाचल का रुख, आपदा से पर्यटन उद्योग को 600 करोड़ का नुकसान। प्राकृतिक आपदा से बीते दो महीने में हिमाचल के पर्यटन कारोबार को करीब 600 करोड़ का नुकसान हो गया है। भूस्खलन से सड़कें बंद होने और बादल फटने से हुई तबाही के बाद सैलानी हिमाचल का रुख नहीं कर रहे। वीकेंड पर भी शिमला, मनाली, चाइल, धर्मशाला और डलहौजी में होटलों के कमरे खाली हैं। शिमला न्यूज़, 21 बांधों से मानकों के हिसाब से नहीं छोड़ा पानी, होगी कार्रवाई, मुख्य सचिवों ने मांगी रिपोर्ट। सरकार ने पाया है कि केवल बिलासपुर में कोल बांध और किन्नौर में कड़छम बांगतू परियोजना ने पानी छोड़ने के दिशा निर्देशों का पालन किया है। हिमाचल वेदर, हिमाचल में तीन दिन भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट, पाँच सौ बासठ सड़कें यातायात के लिए बाधित। हिमाचल प्रदेश में 22 से 24 अगस्त तक भारी से भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। कुछ क्षेत्रों में बाढ़ आने और भूस्खलन की चेतावनी जारी हुई है। एप्पल सीजन, हिमाचल में 400 सड़कें बंद, पीठ पर सेब ढो रहे बागवान, मजदूरों को देने पड़ रहे दोगुने पैसा। तस्वीरें आप देख सकते हैं, सड़कें बंद होने से सेब को मंडियों तक पहुंचाने का खर्चा दोगुना हो गया है। पहले बगीचे से सड़क तक ही पीठ पर ढुलाई होती थी, अब जहां संपर्क सड़कें बंद है वहां कई किलोमीटर मजदूरों से ढुलवाई करानी पड़ रही है। एम्स बिलासपुर, एम्स में दिसंबर से शुरू होगी नवजात गहन चिकित्सा इकाई। फिलहाल प्रदेश में गिने चुने मेडिकल कॉलेज में ही नवजात गहन चिकित्सा इकाई है। अभी तक प्रदेश में मेडिकल कॉलेज टांडा, शिमला और नेरचौक में इसकी सुविधा है। सिरमौर न्यूज़, कांग्रेस नेता के भाई की हत्या मामले में एक और गिरफ्तार। पुलिस अभी तक इस हत्याकांड मामले में तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुकी है।
इनमें से दो पुलिस रिमांड पर हैं, जबकि तीसरे को कोर्ट में पेश कर पुलिस रिमांड पर लाया जा रहा है। आपदा में लूट, घरों पर खतरा बने एक पेड़ को काटने के वसूल रहे पैंसठ हजार। राजधानी में घरों पर खतरा बने पेड़ों को टुकड़ों में काटकर सुरक्षित तरीके से नीचे उतारने और फिर उन्हें काटने का ज़्यादातर काम कश्मीरी मजदूर करते हैं। कांस्टेबल पेपर लीक मामला, सीबीआई ने मांगी वायरल व्हाट्सएप चैट की report. Himachal police constable paper leak के बहुचर्चित मामले में सीबीआई ने एसआईटी से अर्की में पेपर लीक संबंधी मामलों की वायरल हुए व्हाट्सएप चैट की रिपोर्ट मांगी है। जिला सोलन के अर्की पुलिस थाने में पेपर लीक को लेकर दर्ज हुए मामले को आधार बनाकर सीबीआई ने विभिन्न धाराओं के तहत तीसरी एफआईआर दर्ज की है। जीएनएम एडमिशन, जीएनएम कोर्स के लिए अयोग्य इकतालीस अभ्यर्थियों के आवेदन रद्द, मेरिट के आधार पर मिलेगा दाखिला। प्रदेश भर में जीएनएम कोर्स के छह सरकारी और उनतालीस निजी संस्थान हैं। सरकारी संस्थानों में 160 और निजी संस्थानों में जीएनएम कोर्स की 726 सीटें हैं। धर्मशाला स्टेडियम वर्ल्ड कप मैचों में हरी भरी दिखेगी धर्मशाला मैदान की आउटफील्ड। धर्मशाला स्टेडियम में पुरानी आउटफील्ड को उखाड़कर रेत वाली नई आउटफील्ड तैयार की गई है। इसमें पानी की निकासी के लिए एडवांस तकनीकी का तकनीक का सब एड ड्रेनेज सिस्टम लगाया गया है। रोजाना चार घंटे बंद रहेगा मंडी पंडोह एनएच का कुछ हिस्सा, डीसी अरिंदम चौधरी ने जारी किए आदेश। राष्ट्रीय राजमार्ग 21 में मंडी से लेकर पंडोह के अंतर्गत 6 मील से लेकर 9 मील तक राजमार्ग बादल फटने और भूस्खलन के कारण बहुत ज़्यादा क्षतिग्रस्त हो गया। 6 मील से लेकर 9 मील तक राष्ट्रीय राजमार्ग की सड़क की तुरंत मरम्मत और बहाली की सख्त आवश्यकता को देखते हुए जिलाधीश मंडी अरिंदम चौधरी ने आगामी आदेशों तक रोजाना सुबह इसे 11 बजे से दोपहर 2 बजे तक बंद रखने के आदेश जारी किए हैं। हिमाचल की त्रसादी रोज चलता है सर्च ऑपरेशन, शाम को टूट जाती हैं उम्मीदें। मंडी से न्यूज़ है, सुबह होते ही प्रशासन की मशीनरी बड़े बड़े पत्थरों और मलबे को हटाने में जुट जाती है। शाम तक काम चलता रहता है। अपने खोए परिजनों को ढूँढने के लिए लोग हर रोज मशीनों के पास इसी उम्मीद के साथ बैठे रहते हैं कि आज उनके लापता परिजनों का पता चल जाएगा, लेकिन रात होने से पहले उम्मीद टूट जाती है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने आपदा को लेकर सचिवों के साथ की बैठक। हर अब हर सोमवार को सचिवों के साथ करेंगे बैठक। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू अब हर सोमवार को सचिवों के साथ बैठक करेंगे, जिसकी शुरुआत आज से हो गई है। बैठक में विभिन्न विभागों के सचिवों के साथ फीडबैक लिया जाएगा और उस पर समीक्षा की जाएगी। आज हुई बैठक में मुख्य रूप से आपदा से हुए नुकसान की समीक्षा की गई और आपदा प्रभावित क्षेत्रों को राहत देने के दिशा निर्देश दिए गए। चोरों ने कुणाल पथरी मंदिर में लगाई सेंध, अस्सी हजार रुपये का चांदी का छत्तर ले गए चोर।
कांगड़ा से न्यूज़ है, जिला मुख्यालय धर्मशाला के साथ लगते कुणाल पथरी मंदिर में बीती रात सेंध लगाकर चोरों ने मंदिर से अस्सी हज़ार रुपये के चांदी का छत्तर चुरा लिया। हालाँकि इस चोरी की घटना में मंदिर में रह रहे पुजारी व मंदिर के चौकीदार को ज़रूर पता लग गई थी और मंदिर के पुजारी व चौकीदार ने चोर को पकड़ने का भी प्रयास किया, लेकिन घने अंधेरे का फ़ायदा उठाकर चोर भागने में कामयाब रहा। इस मामले को लेकर सदर पुलिस थाना में एफआईआर दर्ज करवा दी गई है और पुलिस मामले की छानबीन में जुटी है। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।